गाइस, एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। GS paper 2 point of view से ये टॉपिक है foreigners tribunal, विदेशी अधिकरण। तो इस टॉपिक को हम लोग डिटेल में समझते हैं। तो पॉइंट नंबर 1 आपको ये ध्यान में रखना है कि ये एक क्वाजी जुडिशियल बॉडी है, अर्ध न्यायिक निकाय है, जिसे एस्टैब्लिश किया गया है foreigners tribunal ऑर्डर 1964 के तहत। विदेशी अधिकरण आदेश 1964 के तहत इसे एस्टैब्लिश किया गया है। तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको ध्यान में रखना है। अच्छा, foreigners tribunal है क्या? तो इसको सिंपल शब्दों में मैं अगर आपको समझाऊं तो ये एक कोर्ट है, ये एक न्यायालय है, ये स्पेशल कोर्ट है जिसका काम है कि हमारी कंट्री के अंदर कौन इंडियन सिटीजन है, कौन इंडियन सिटीजन नहीं है, ये डिसाइड करना। मतलब कि जो लोग इलीगल तरीके से इंडिया में एंटर करते हैं, निवास करते हैं, रहते हैं, राइट, जिनके पास पर्याप्त डॉक्यूमेंट्स नहीं होते ये साबित करने के कि वो इंडियन सिटीजन है कि नहीं, तो उन्हें इस कोर्ट के सामने पेश किया जाता है और ये कोर्ट डिसाइड करती है कि कौन व्यक्ति इंडियन सिटीजन है या नहीं है, राइट। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है बस जो आपको ध्यान में रखना है कि foreigners tribunal का काम क्या है, ये डिसाइड करना कि कौन इंडियन सिटीजन है या नहीं। या फिर इसको इस तरीके से भी आप याद रखने के लिए समझ सकते हैं या ध्यान में रखिएगा, foreigners tribunal, जो लोग इंडिया के नहीं होते उन्हें क्या बोलते हैं, फॉरेनर। तो फॉरेनर्स का tribunal है, मतलब इस कोर्ट में आकर जो लोग इलीगल तरीके से इंडिया में रह रहे होते हैं उन्हें यह साबित करना होता है कि वो इंडियन सिटीजन है, वो फॉरेनर नहीं है। तो ये पॉइंट आपको अच्छे से ध्यान में रखना है। और इस कोर्ट के अंदर कौन-कौन मेंबर्स हैं गाइस, तो इसकी अगर हम लोग बात करें तो retired judicial officers Assam judicial service के, point number 1। Point number 2, civil servant जिनके पास जुडिशियल एक्सपीरियंस होना चाहिए, और ये जो सिविल सर्वेंट होंगे, राइट, यानी कि सिविल सेवक जो होंगे, ये सचिव या अतिरिक्त, अतिरिक्त सचिव यानी कि सेक्रेटरी या फिर एडिशनल सेक्रेटरी के रैंक के नीचे के नहीं होने चाहिए। मतलब कि सिंपल शब्दों में आप लोग जो IAS IPS की तैयारी कर रहे हो, Civil Services की तैयारी कर रहे हो, आगे चल के आप IAS बनोगे तो आप भी जो है वो इस foreigners tribunal के मेंबर बन सकते हो, राइट। एंड इसके अलावा एक एडवोकेट होते हैं जिनके पास 7 सालों का एक्सपीरियंस होना चाहिए, वकालत का 7 सालों का एक्सपीरियंस होना चाहिए और उनकी उम्र 35 साल से कम होनी चाहिए। तो ये इसके टोटल मेंबर्स हम लोग को कुछ देखने को मिलते हैं अलग-अलग फील्ड से जिन्हें चुना जाता है, राइट। और स्पेशली, uh, जुडिशियल एक्सपीरियंस जो है वो उनको होना चाहिए, that is the primary thing, right, जो कि आपको ध्यान में रखनी है। एंड क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि इन foreigners tribunal को कौन एस्टैब्लिश करता है, इसका गठन कौन करता है, तो कोई मुझे बता सकता है इसका आंसर? तो आप लोग जो IAS ऑफिसर्स बनोगे और आपको आगे चल के डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की पोस्ट मिलेगी, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की पोस्ट मिलेगी, तो आपके पास ये अथॉरिटी होगी foreigners tribunal को स्टैब्लिश करने की। तो ये पॉइंट बहुत अच्छे से ध्यान में रखिएगा कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास अथॉरिटी होती है foreigners tribunal को स्टैब्लिश करने की। क्या सिर्फ डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास होती है? तो नहीं, केंद्र और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट। पहले जो हुआ करती थी सिर्फ और सिर्फ केंद्र के पास ये पावर होती थी foreigners tribunal को स्टैब्लिश करने की, but ministry of home affairs ने foreigners tribunal ऑर्डर 1964 को अमेंड किया और अमेंडमेंट के बाद हमें 2019 का यानी कि foreigners tribunal अमेंडमेंट ऑर्डर 2019 जो देखने को मिला, उसके तहत पावर ग्रांट कर दी गई डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को कि वो foreigners tribunal एस्टैब्लिश कर सकते हैं अपनी डिस्ट्रिक्ट में। तो याद रखना, पहले केंद्र के पास ही सिर्फ पावर थी, फिर 2019 के अमेंडमेंट के बाद डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास भी अब पावर है क्या करने की, foreigners tribunal को एस्टैब्लिश करने की। तो ये पॉइंट आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है, राइट। एंड foreigners tribunal पे क्या कोई भी व्यक्ति जाकर कंप्लेन कर सकता है या अपील हो सकता है, राइट? तो यस, foreigners tribunal का जो अभी रिसेंट 2019 का अमेंडमेंट हुआ, 1964 के ऑर्डर का जो अमेंडमेंट हुआ, तो उसके तहत अब कोई भी व्यक्ति जो है वो इस कोर्ट में जाकर अपील कर सकता है। इससे पहले सिर्फ स्टेट गवर्नमेंट के पास अथॉरिटीज थी या स्टेट गवर्नमेंट के जो ऑफिशियल्स थे वो ही इस कोर्ट में अप्रोच कर सकते थे। आज की डेट में कोई भी व्यक्ति foreigners tribunal में जाकर अप्रोच कर सकते हैं। तो ये पॉइंट है गाइस बहुत इंपॉर्टेंट foreigners tribunal से रिलेटेड, जिसके बारे में आपको अच्छी जानकारी होनी चाहिए, राइट। इतने पॉइंट्स अगर आपको पता है तो that is more than sufficient एक अच्छा आंसर लिखने के, और इन्हीं पॉइंट से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, इससे बाहर का और कोई क्वेश्चन नहीं आएगा।